Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one के फाइनल प्रिपरेशन में सुपर फास्ट रिवीजन सेशन में आज हम unit number nine people development and environment को अगले 60 मिनट्स के अंदर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर यहाँ पर मेजर फोकस रहेगा एंड इसी के साथ शुरू करते हैं सेशन को।
स्टूडेंट्स, अगर आप भी फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना चाहते हो तो Paper 1 पर मेजर फोकस रखिएगा एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स भी हमने लॉन्च किया है, जहां पर एग्जामिनेशन के लेवल और लेटेस्ट क्वेश्चंस के पैटर्न के हिसाब से हम डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका पूरा सिलेबस एग्जामिनेशन से पहले कवर करवाने की गारंटी देते हैं। इन लाइव सेशंस में आपके कॉन्सेप्ट के साथ साथ एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यूज भी प्रैक्टिस करवाए जाएंगे। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट आपके लिए अवेलेबल है, साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक है, जहां पर आपको अभी तक के सभी स्टेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल जाएंगे, वो भी सॉल्यूशन एंड एक्सप्लेनेशन के साथ। इस एग्जामिनेशन में इस क्वेश्चन बैंक के बाहर से एक भी सवाल नहीं पूछा जाएगा, ये भी हमारी श्योरिटी है। सो स्टूडेंट्स, आपको क्लासेस ज्वाइन करने के लिए Global Online app download करना है। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखिए। इसके ओवरव्यू को अच्छे से देखने के बाद आप डायरेक्टली लाइव क्लासेस में जाकर 9 पीएम हमारे सेशंस को डेली ज्वाइन कर सकते हो। एंड इसके अलावा स्टूडेंट्स, कंटेंट पर जब क्लिक करोगे आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर दोनों लैंग्वेजेस में मॉक टेस्ट है। आपके एग्जामिनेशन से पहले ये सभी मॉक टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने हैं। साथ ही जो भी वीडियोस हैं ये एग्जामिनेशन के लिए काफी हैं। यहाँ पर आपको कुछ ट्रिक्स भी बताई जाएंगी, जिसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। सो स्टूडेंट्स, ये बेस्ट कोर्स है जो इस कम टाइम में भी आपको एग्जाम क्वालिफाई करने में मदद करेगा। आपको सिर्फ गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करके इसको ज्वाइन करना है एंड कोई भी ज्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हो। सो, सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या होते हैं। सो, ये एक ऐसा टॉपिक है पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट का जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हर साल पूछा जाता है। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को हिंदी में बोला जाता है सतत विकास के लक्ष्य। ठीक है, सतत विकास के लक्ष्य। अब देखो, एक प्रॉपर डेवलपमेंट जब सभी कंट्री की चाहते थे तो अथॉरिटीज ने क्या किया, कुछ गोल्स बना लिए, कुछ लक्ष्य बना लिए और फिर सब लोग उन लक्ष्य को अचीव करने की ओर लग गए। ठीक है, तो ये इसमें 17 लक्ष्य हैं, 17 गोल्स हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। इसमें आपको सीक्वेंस याद होना चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही एग्जाम में ये डायरेक्टली पूछा जाता है कि मान लीजिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में 11 नंबर का गोल कौन सा है, 6 नंबर का गोल कौन सा है, तो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। एक स्टोरी की तरह बताऊंगी तो सबसे पहले देखो, चीजें शुरू होती हैं गरीबी से। तो सबसे पहला गोल ये था कि गरीबी को वो हटाएंगे। अब देखो, अगर पूरे देश में, देश की बात करते हैं, पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं, यहाँ पर अगर कहीं पर भी गरीबी, पॉवर्टी नहीं रहेगी, इसका मतलब ये है कि सब लोग खाना खाएंगे।
तो शून्य भूखमरी, जीरो भूखमरी यहाँ पर हो जाएगी। सब लोग गरीब नहीं रहेंगे, सब लोग अच्छा कमाएंगे तो भूखमरी नहीं होगी। उसके बाद अगर किसी को कोई भूखा नहीं है तो उसकी हेल्थ अच्छी रहेगी, उसका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, जो कि गोल नंबर थ्री में बताया गया है। उसके बाद गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, यानी कि जिसकी अगर हेल्थ अच्छी है तो वो एक अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, एक क्वालिटी एजुकेशन ले सकते हैं। अगर किसी के पास एक एजुकेशन बहुत क्वालिटी लेवल की है तो अगर एक अच्छा पढ़ा लिखा इंसान देश में होगा, सब लोग अच्छे पढ़े लिखे होंगे तो वो जेंडर इक्वालिटी को मानेंगे, वो लैंगिक समानता की ओर ध्यान देंगे कि महिला पुरुष बराबर हैं, सबको बराबर का अधिकार होना चाहिए, कोई किसी से कम नहीं होता। ठीक है, इसके बाद अगर समान सबको मानकर चलते हैं तो अब इसके साथ साथ आपको स्वच्छ जल और सैनिटेशन यानी कि स्वच्छता की भी की ओर भी ध्यान रखना है। अगर आप लोग स्वच्छता की ओर ध्यान रखोगे, अच्छा पानी पियोगे, अपने आसपास सफाई रखोगे तो आप लोगों का वातावरण अच्छा होगा, पूरा पर्यावरण अच्छा हो जाएगा, जिससे आपको एक क्लीन और ग्रीन एनर्जी मिलेगी। यह है सातवां गोल। आठवां गोल बोलता है कि अगर आप लोग एक अच्छी एनर्जी, एक अच्छे साफ सुथरे वातावरण में रहोगे तो आप लोग बहुत अच्छे से काम कर पाओगे, जिससे कि आपकी अपनी प्रगति के साथ साथ देश की भी आर्थिक वृद्धि होगी। अब देश की अगर आर्थिक वृद्धि हो रही है तो बहुत सारे उद्योग और लगेंगे, नवाचार होगा, बुनियादी सुविधाएं और ज्यादा बढ़ेगी, जो कि गोल नंबर नाइन हमें बताता है। हर एक गोल एक दूसरे के साथ रिलेटेड है, ऐसा नहीं है कि इनको याद रखना मुश्किल है। जैसे मैं कह रही हूँ ऐसे स्टोरी की तरह याद रखो, बहुत ईजी हो जाएगा। उसके बाद आता है रिड्यूस इनइक्वालिटी। अब देखो यहाँ पर जैसे बताया गया था कि पढ़े लिखे लोग होंगे तो इनइक्वालिटी को भी ऑटोमेटिकली घटा ही देंगे, वो सबको बराबर का अधिकार देंगे, असमानताओं की कमी होगी। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में सिर्फ महिलाएं काम कर सकती हैं, पुरुष काम नहीं कर सकते, सबको बराबर के समान अधिकार यहाँ पर फिर मिलेंगे। सस्टेनेबल सिटीज और कम्युनिटी, एक बहुत ही अच्छी संवहनीय शहर और समुदाय आप लोग बनाएंगे, एजुकेटेड लोग होंगे, पढ़े लिखे लोग होंगे, महिला पुरुष सब अपने अपने एंड पर अगर कमा रहे होंगे तो एक अच्छा समुदाय आप लोग बनाओगे। ठीक है, उसके बाद आ जाता है संवहनीय उपयोग और उत्पादन, तो एक सस्टेनेबल कंजम्पशन और प्रोडक्शन होगी। एक अच्छे से हमें पता होगा किस चीज को कैसे यूज करना है, कैसे उसको और प्रोड्यूस करना है। क्लाइमेट एक्शन, क्लाइमेट हमारा बहुत अच्छा रहेगा। जलवायु कार्यवाही भी बहुत जरूरी है। सो जलवायु कार्यवाही में सबसे पहले आ जाता है कि पानी के नीचे जो मछलियां होती हैं और भी जीव होते हैं उनको कैसे बचाया जाए। अब देखो जैसे बहुत ज्यादा लोग आपने देखे होंगे, पॉल्यूशन में भी आपने पढ़ा होगा कि गंदा नदियों और नालों का पानी कहाँ जाता है? नदियों में मिला जा मिला दिया जाता है। आपके घर का गंदा पानी नदियों नालों में मिला दिया जाता है, जिससे पानी के अंदर रह रहे जीवों को बहुत नुकसान होता है, बहुत सारी स्पीशीज खत्म भी हो गई हैं। तो उनको बचाने के लिए गोल नंबर फोर्टीन में कहा गया है। गोल नंबर फिफ्टीन कहता है लाइफ ऑन लैंड, यानी कि थलीय जीवों की सुरक्षा, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, इनको कैसे बचाया जाए। उसके बाद आता है शांति, न्याय और सशक्त संस्थाएँ, ठीक है, आसपास शांति रहेगी, पीस, जस्टिस और स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन होगा। और लास्ट वाला गोल जो है वो सब गोल्स को अचीव करने के लिए आप सबकी पार्टनरशिप, आप सबकी एकजुटता, आप सबकी भागीदारी माँगता है। तो ये 17 गोल्स हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत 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 बार पूछे जाते हैं, हर बार पूछे ही जाते हैं। ओके, अब यहाँ पर एक सवाल ये आता है सबसे पहले कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, सतत विकास लक्ष्य हैं, उनको किसने जारी किया? तो इसको जारी किसने किया था? आप लोगों को कल ही हमने नीति आयोग के बारे में बताया है, है ना। नीति आयोग बहुत बार आपको मैं होमवर्क क्वेश्चन भी दे चुकी हूँ, डिस्कस भी कर चुकी हूँ। सो नीति आयोग ने ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के इंडेक्स को 2018 में लागू किया था। एंड ये जितने भी टारगेट्स हैं ये अभी तक ऐसा नहीं है कि बस बना दिए और छोड़ दिए, ऐसा है कि ये सारे टारगेट्स को अचीव करना है इंडिया ने और बाकी कंट्रीज ने कब तक? 2030 तक। जैसे कि जेंडर इक्वालिटी अभी तो काफी है, बट 2030 तक ये पूरी तरीके से प्रॉपर हर एक गोल को अचीव करना इनकी एक, इन्होंने एक लक्ष्य माना हुआ है। ओके, सो कितने ऑब्जेक्टिव्स हैं? देखो 17 गोल्स हैं, 17 लक्ष्य हैं और 190, सॉरी, 169 ऑब्जेक्टिव्स हैं, 169 उद्देश्य हैं, 17 लक्ष्य हैं और 169 उद्देश्य इसमें शामिल है। ओके, सो देखो ये जो 17 गोल्स आए थे, इससे पहले ये आया था। ये क्या है? ये एसडीजी है। एसडीजी का मतलब होता है, सॉरी एसडीजी वो था, ये एमडीजी है। एमडीजी, एमडीजी का मतलब होता है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, यानी कि संयुक्त राष्ट्र सहस्राब्दी विकास लक्ष्य। सो ये गोल्स क्या थे? इसमें सिर्फ आपके पास 8 गोल्स हैं एंड इन 8 गोल्स को कब तक पूरा करना था? 2015 तक पूरा करना था। तो ये गोल्स जैसे ही अचीव हो गए उसके बाद ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट के 17 गोल्स को रखा गया था। ठीक है, एग्जाम में यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है कि इस तरीके से क्वेश्चन आता है। देखो क्वेश्चन पर जाने से पहले आपको बता देती हूँ कि ugc net exam के Paper 1 की preparation के साथ पेपर 2 पर भी बहुत ध्यान दीजिएगा। इसकी preparation के लिए फुल सिलेबस स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं जिसमें आपको नोट्स और एमसीक्यूज मिलेंगे। एमसीक्यू सीरीज में PYQs, most repeated and most expected questions की सीरीज है जिसमें से as it is questions exam में आते हैं।
एग्जाम के बाद इंटरव्यू होता है, उसको क्वालिफाई करने में भी ये स्टडी मटेरियल आपको बहुत ज्यादा मदद करता है। एक और अच्छी न्यूज इसके साथ ये भी है कि जब तक आपका एग्जाम और इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं हो जाता तब तक आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो। सो स्क्रीन में अपने सब्जेक्ट का नाम देखिए एंड गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कीजिए। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, वो भी सिर्फ बारह सौ अस्सी रुपए। ओके, सो देखो यहाँ पर अभी हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पढ़े, इसमें पूछा है गोल नंबर टेन, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन कौन सा है। अभी मैंने आपको बताया, एक्सप्लेन नहीं करूंगी, आंसर नहीं बताऊंगी, ये दे दिया मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन। जल्दी से बताइए गोल नंबर टेन, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन क्या होता है। ओके, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी आता है कि जितने भी आपके पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, इन गोल्स को सबसे ज्यादा अचीव करने वाले स्टेट्स कौन-कौन से हैं इंडिया में। तो सबसे पहले है हिमाचल प्रदेश, उसके बाद है केरला, उसके बाद आता है तमिलनाडु। इसके अलावा अगर हम चंडीगढ़ की बात करें तो चंडीगढ़ ने, जैसे इसमें ना स्कोर दिया जाता है हर एक गोल को हंड्रेड, तो हंड्रेड में से सिक्सटी एट स्कोर किया है चंडीगढ़ ने एंड ये टॉप यूनियन टेरिटरी में आता है। इस तरीके से छोटी-छोटी सी चीजें हैं, आपको याद रखनी है। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं, ऐसे आते हैं। होमवर्क क्वेश्चन है, बताइए, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया सब कुछ। इसके अलावा एक और क्वेश्चन देती हूँ, अच्छा पानी और साफ सफाई यानी कि सैनिटेशन और क्लीन वाटर से रिलेटेड कौन सा गोल है? कौन सा गोल है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में से कौन सा गोल है जो हमें साफ पानी और सैनिटेशन की सुविधा या इसके बारे में जानकारी देता है? ठीक है, इसी के साथ बढ़ते हैं आगे, जिसमें हम बात करने वाले हैं अर्थ के चार स्फीयर्स के बारे में। अब अर्थ के चार स्फीयर्स होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला स्फीयर आ गया, देखो बायोस्फीयर। बायोस्फीयर में बर्ड्स और ये सब चीजें आती हैं जो कि हवा में उड़ सकते हैं, ठीक है। दूसरा है एयर, जिसको एटमॉस्फेयर बोला जाता है। देखो यहाँ पर है बायोस्फीयर, वायुमंडल, ठीक है। सो ये चार है, ऐसे याद रखो, हिंदी मीडियम वालों को पहले बता देती हूँ। ये होता है स्थलमंडल लिथोस्फीयर, जलमंडल हाइड्रोस्फीयर, वायुमंडल एटमॉस्फेयर और जीवमंडल बायोस्फीयर, ठीक है। ये बायोस्फीयर को जीवमंडल बोलना है। तो ये चार स्फीयर्स होते हैं, सबका अलग अलग डिपार्टमेंट है, जैसे मिट्टी, पत्थर, ये सब अलग स्फीयर में आते हैं। हवा जो है हमारे आसपास गैसेस होती हैं, ऑक्सीजन हम लेते हैं और गैसेस यहाँ वहां घूम रही होती है, ये सब चीजें एटमॉस्फेयर में आती हैं। बायोस्फीयर में पक्षी और ये जो आसमान में उड़ते हैं ये सब आते हैं। हाइड्रोस्फीयर में आते हैं पानी से रिलेटेड चीजें।
ठीक है, सो ये है पृथ्वी के चार स्फीयर्स। अब इन चार स्फीयर्स को बांटा गया है और और भी भागों में। ठीक है, इनको और भी भागों में बांटा गया है। खास करके एटमॉस्फेयर की अगर बात करें तो एटमॉस्फेयर में पांच परतें होती हैं जो बढ़ती ऊंचाई के साथ होने वाले तापमान में बदलाव से निर्धारित होती हैं। एंड पृथ्वी के वायुमंडल की परतों को लगभग पांच परतों में बांटा गया है। कौन कौन सी है? Troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere. क्षोभमंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, बाह्य वायुमंडल और बहिर्मंडल। ठीक है, नोट कर ली चीजें। एग्जाम में यही क्वेश्चन आएंगे कि अर्थ के कितने स्फीयर हैं, उसमें से जो एटमॉस्फेयर है उसको आगे कितनी परतों में बांटा गया है, कितनी लेयर्स में बांटा गया है। अब यहाँ पर जितने भी स्फीयर्स हमने अभी तक चार स्फीयर्स पढ़े, कौन से स्फीयर में कौन कौन सी चीजें आती हैं? लिथोस्फीयर में जैसे मैंने आपको बताया, लिथोस्फीयर में क्या आता है, मिट्टी और ये सब चीजें आती हैं। ठीक है, स्थल मंडल जिसको बोलते हैं, इसमें सॉइल, मिनरल, पत्थर, रॉक्स, ये सब चीजें आ जाती हैं। ओके, उसके बाद हाइड्रोस्फीयर, पानी जैसे ओशन है, समुद्र है, सीज है, रिवर है, नदियां हैं, लेक है, झील है, glacier, ice cap, ground water, ये सब चीजें हाइड्रोस्फीयर में है। एटमॉस्फेयर क्या बताया था? एटमॉस्फेयर बताया था वायुमंडल, एयर है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ये सब चीजें हैं। बायोस्फीयर क्या होता है? बायोस्फीयर क्या बताया मैंने? ये बताया वायु, सॉरी, जीवमंडल, जिसमें पेड़ पौधे, एनिमल्स, बायो ऑर्गेनिज्म, ये छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जो होते हैं, पेड़ों में छोटे छोटे पक्षी, छोटे छोटे से फ्लाइज, ये सब जो हैं, ये सब आपके बायोस्फीयर के अंदर आते हैं। ओके, अब जैसे हमने बात की कि एटमॉस्फेयर में मल्टीपल लेयर्स होती हैं, है ना, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, ये सब हमने देखे। एटमॉस्फेयर में बहुत सारी लेयर्स होती है। अब देखो क्या होता है कि ये अगर हमारी पृथ्वी गोल है, पृथ्वी का जो ये आउटर बॉर्डर होता है ना, इसमें ये सारी मल्टीपल लेयर्स होती हैं। अब ये है हमारे पास सन, सूर्य। सूर्य की किरणें हमारी पृथ्वी पर पड़ती हैं, जिससे हमें हीट मिलती है। ये जो लेयर्स होती है ना, ये लेयर्स कहीं ना कहीं अपना अपना काम करती हैं और पृथ्वी पर सूर्य की हानिकारक किरणों को आने से रोकती हैं। कुछ किरणें तो हम तक पहुंचती हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल है, जो इंसानों के लिए या फिर पशु पक्षी पेड़ पौधों के लिए हानिकारक है, उनको वो आने से रोकती है। ठीक है, जिसमें से एक है ओजोन लेयर।
ओजोन परत अब डिप्लीट हो रही है, उसका क्षरण हो रहा है। क्षरण का मतलब होता है कि ये लेयर अभी समय के साथ साथ क्या होती जा रही है, पतली होती जा रही है। अब देखो ओजोन लेयर क्या करती है, ओजोन लेयर ना एक बहुत इंपॉर्टेंट लेयर होती है जो कि सूर्य की हानिकारक यूवी किरणों से हमें बचाती है। यूवी किरणों का मतलब होता है अल्ट्रा वॉयलेट रेडिएशंस। ये ह्यूमन स्किन के लिए, प्लांट्स के लिए बहुत हानिकारक होती है, इनको हम इंसानों तक पहुंचने से बचाती है। लेकिन क्योंकि अब देखो क्या हो रहा है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, हम लोग अपने पर्यावरण का यूज को का ध्यान नहीं रख रहे हैं, प्लास्टिक यहाँ वहाँ फेंक रहे हैं, गंदा पानी यहाँ वहाँ फेंक रहे हैं, और इन सब चीज़ों की वजह से पॉल्यूशन और ये सब चीज़ें, ग्रीन हाउस गैसेस, इन सब की वजह से ओजोन लेयर जो है वो समय के साथ साथ पतली होती जा रही है, जिससे कि सूर्य की यूवी रेज हम तक पहुंच रही है। तो इसको अब देखो बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनिशिएटिव्स लिए हैं जिससे कि हम ओजोन लेयर को बचाने की ओर कदम रखते हैं। जैसे कि इसमें एक पहला प्रोटोकॉल है, एक पहला रूल है, वो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। एग्जाम में आप लोगों ने जरूर सुना होगा, अभी तक अगर आप लोगों ने तैयारी जैसे कर ली है एग्जाम की, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में जरूर सुना होगा। ये प्रोटोकॉल 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी, 16 सितंबर 1987 को क्या किया गया था, विश्व के कई देशों में शुरू किया गया था। And Montreal protocol ozone layer से ही रिलेटेड है, ओजोन लेयर को बचाने के लिए इसको बनाया गया था। ह्यूमन की जो एक्टिविटीज है, मानव की जो डे टू डे रूटीन है, उसकी वजह से ही ओजोन लेयर जो है वो पतली होती जा रही है। इसमें बहुत सारे केमिकल्स का भी रोल होता है, ठीक है। जैसे कि अगर हम सीएफसी की बात करें, आप लोगों ने बचपन में ये सब चीजें सुनी होंगी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ठीक है। ये देखो यहाँ पर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं, है ना। सो क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस जो है वो मेनली रिस्पॉन्सिबल है for the erosion in the ozone layer, ठीक है। ओजोन लेयर का जो क्षर, क्षरण हो रहा है उसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसके अलावा कुछ और भी केमिकल हैं जैसे मिथाइल क्लोरोफॉर्म है, हेलोजन है, ये सब इस लेयर को डिस्ट्रॉय कर रही है। अब ह्यूमन भी तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जो हैं वो रिलीज करते हैं, वो कैसे? आप लोगों के घर में फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है, आप लोग प्लास्टिक यूज करते हो, आप लोग घर में जब पेंट करते हो उसकी जो स्मेल होती है, हम बोलते हैं ना घर में फ्रिज को बहुत देर खुला नहीं रखना चाहिए, घर वाले बोलते हैं कि फ्रिज को खुला मत रखो, जो सामान निकालना है उसको निकालो और बंद कर दो इमीडिएटली। तो वो क्यों बोलते हैं? क्योंकि उससे जो गैस निकलती है उससे जो केमिकल रिलीज होता है वो हमारे पृथ्वी के लिए बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक होता है। ओके, इसके अलावा ओजोन लेयर के डिप्लीशन के लिए कुछ केमिकल्स के नाम हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि पहला है सीएफसी, यहाँ पर लिखा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। दूसरा क्या है? दूसरा है रॉकेट लॉन्चेस, जो रॉकेट्स लॉन्च होते हैं उससे जो गैस निकलती है। उसके अलावा है नाइट्रो NO2 है, जैसे NO है, N2O है, नाइट्रस वाले जितने भी कंपाउंड्स होते हैं उसमें। इसके अलावा नेचुरल चीजें भी होती हैं, जैसे कि सूर्य की किरणें अगर एक ही जगह पर बड़े दिनों तक लगातार पड़ती रहती है बिना बारिश के या बिना इस चीज के, तो वहां पर वो थोड़ा सा ना होल करता रहता है, जिसकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीट होती जा रही है। ओके, जैसे हम लोग आग बुझाने वाला वो जो होता है फायर एक्सटिंग्विशर्स, उसमें जो गैस होती है वो भी क्लोरोफ्लोरो को रिलीज करती है, हेलोन्स को रिलीज करती है, जिसकी वजह से पृथ्वी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है। ठीक है, ओके, सो इसी के साथ अगला टॉपिक है ग्रीन हाउस गैसेस। सो देखो ग्रीन हाउस गैसेस में से भी एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है, जिसमें सबसे पहले है कार्बन डाइऑक्साइड। कितनी गैसेस होती है पहले तो ये बताइए। टोटल पांच गैसेस होती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड छप्पन प्रतिशत, मीथेन अठारह प्रतिशत, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी तेरह प्रतिशत, ओजोन सात प्रतिशत और नाइट्रस ऑक्साइड छह प्रतिशत। नाइट्रस ऑक्साइड या नाइट्रोसियस गैसेस जो होती है ना, तो नाइट्रस वाली गैसेस जो होती हैं वो हमारी पृथ्वी को नुकसान ही पहुंचाती है। तो ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती है? ये वो गैसेस होती हैं जो कि एटमॉस्फेयर में हीट जनरेट करती है एंड ग्लोबल वार्मिंग का ये सबसे बड़ा कारण होती है। आप लोगों ने सुना होगा आजकल मौसम कैसा चल रहा है, ये है ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल। ठीक है, अब देखो अभी आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, आप लोगों को पता है कि मौसम अभी कैसा चल रहा है, एकदम से बारिश, एकदम से धूप, एकदम से ठंडी, एकदम से गर्मी, इस तरीके का मौसम चल रहा है। ये किसकी वजह से हो रहा है? ये इसको आप सब बोलते हैं ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है। सो ग्लोबल वार्मिंग क्या है ये सबसे पहले जानिए। ग्लोब जो है, हमारी पृथ्वी जो है वो गर्म हो रही है, किसकी वजह से? ये जो extra gases, green house gases हमारी पृथ्वी में एक्स्ट्रा लेवल पर बढ़ रही हैं, ये नुकसान पहुंचा रही हैं और ये रिस्पॉन्सिबल है ग्लोबल वार्मिंग के लिए। ठीक है, इसमें जैसे कि सरफेस ओजोन O3 की बात करें, ये एक सेकेंडरी ग्रीन हाउस गैस है जो कि पॉल्यूटेंट्स, जब बहुत सारे पॉल्यूशन, बहुत सारे प्रदूषक हमारे आसपास घूम रहे होते हैं ना, वो प्रदूषक जब हवा में मिलते हैं, सूर्य की किरण में मिलते हैं, तो वो इस गैस को रिलीज करते हैं, इस गैस को बनाते हैं और जो बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि प्रदूषण को कम करो, हमारी पृथ्वी अपने आप सही सलामत बच जाएगी। ठीक है, सो ग्रीन हाउस गैसेस का नाम याद रख लिया, एग्जाम में जरूर क्वेश्चन आएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग की बात हम कर रहे थे। Global warming refers to the increase in average temperature, ठीक है। जो हमारा टेम्परेचर है पृथ्वी का, ठीक है, उसका जो तापमान जो है पृथ्वी का वो बढ़ता जा रहा है समय के साथ साथ। अर्थ का जो आसपास का सरफेस है, हवा है, ओशन है, वो क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा गर्मी सहन नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है। समुद्र में पानी इतना गर्म हो जाता है कि उसके अंदर की जो स्पीशीज हैं वो खत्म हो गई हैं। कितनी सारे मछलियों की प्रजाति हैं जो खत्म हो चुकी हैं, अब आपको देखने को ही नहीं मिलेगी। कितने सारे जंगल में ऐसे जीव हैं जो कि खत्म हो चुके हैं, अब जिनको बचाने के लिए बहुत सारी मोदी जी ने स्कीम्स लाई हुई हैं, ठीक है। अब ग्लोबल वार्मिंग का भी कुछ कारण है, जैसे कि वनों की कटाई हम कर रहे हैं। वनों की कटाई आपने बचपन में पढ़ा होगा, वनों की वजह से बारिश होती है ज्यादा। वनों को हम काट रहे हैं तो बारिश कम हो रही है, गर्मी बढ़ रही है, तो ग्लोबल वार्मिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। हम लोग जो वाहन यूज कर रहे हैं उससे जो धुआं निकलता है, जो पेट्रोल डीजल कार्स, देखो आपने, आपको पता होगा शायद डीजल कार्स अभी आना बंद हो चुकी हैं। क्यों? क्योंकि डीजल जब वो गाड़ियां चलती है तो उससे गंदी स्मेल निकलती है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन यहाँ पर है। इंडस्ट्रीज होती है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज होती है जहाँ से काला धुआं या गंदा धुआं निकलता है। एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी के लिए जो आप स्प्रे करते हो, कीटनाशक करते हो, उससे भी बहुत सारा नुकसान पहुंचता है हमारी पृथ्वी को, ठीक है। और ये सब चीजों की वजह से क्लाइमेट चेंज होता है। ये सब चीजें एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। ग्रीन हाउस गैसेस हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे अगर हो जाए तो क्या हो जाता है, ये ग्लोबल वार्मिंग करने लग जाता है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ह्यूमन की एक्टिविटीज भी हैं, थोड़े से नेचुरल गैसेस भी हैं, लेकिन वो इतनी ज्यादा नहीं नुकसान पहुंचाती है। अब ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो डायरेक्टली उसका लिंक किसके साथ है, क्लाइमेट चेंज के साथ है। क्लाइमेट चेंज क्या करता है, वातावरण में एकदम से परिवर्तन हो रहा है, जिससे कि नुकसान तो सबको है ही, है ना। तो ये चीजें हैं। इसके बाद बढ़ते हैं कि पॉल्यूशन क्या होते हैं। प्रदूषक आपको पता है कि क्या होते हैं। वायु में, भूमि में, जल में अलग-अलग प्रकार के प्रदूषक हमारे पास होते हैं। वाटर पॉल्यूशन है, एयर पॉल्यूशन है, सॉइल पॉल्यूशन है, नॉइज पॉल्यूशन होता है। तो ये जितने भी प्रकार के प्रदूषक हैं ये कैसे होते हैं? अब मान लीजिए हमारे आसपास का जो एटमॉस्फेयर है, जो हमारे आसपास हवा घूम रही है, वो हवा में अगर कुछ गंदगी फैल जाए, कुछ केमिकल रिलीज होकर आ जाए, तो वो एयर पॉल्यूशन हो जाएगा। कुछ समय पहले आपने सुना होगा बहुत सारे लोग इस वजह से मर गए क्योंकि क्यों मरे थे? क्योंकि देखो आ, किसी एक फैक्ट्री से गैस रिलीज हुई थी, मुझे क्लियर अभी याद नहीं आ रहा वो किस स्टेट की न्यूज़ थी, आपको किसी को अगर स्टूडेंट को याद है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मुझे भी एक बार याद हो जाएगा। उस पर्टिकुलर स्टेट में कोई फैक्ट्री थी, वहां से कोई गैस रिलीज हुई थी जिसकी वजह से कितने सारे आसपास की सिटीज के और कितने सारे लोग मर गए, एकदम से उनकी अचानक से मौत हो गई। तो वो एयर पॉल्यूशन होता है। पानी में पॉल्यूशन कैसे होता है? मान लीजिए पानी में अंदर कुछ केमिकल आ गया या कुछ भी हो गया जिसके वजह से लोग वो कई पानी पीते हैं, है ना, तो उसकी वजह से वाटर पॉल्यूशन हो जाता है। आप लोग अपने घरों का पानी या गंदी फैक्ट्री का पानी नदियों और नालों में मिला रहे हैं, आगे जाकर वो मछलियां हैं और भी जीव हैं पानी के अंदर रहने वाले, वो सब अगर उस पानी को पिएंगे तो उन सबको तो कितना नुकसान हो जाएगा, वो वाटर पॉल्यूशन है। लैंड पॉल्यूशन क्या होता है? अपने लैंड पे जो हम नुकसान पहुंचा रहे हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आई होप ये बिल्कुल क्लियर हो गई हैं आपको चीजें। ठीक है, ओके। सो इसी के साथ जैसे एयर पॉल्यूशन, गाड़ियों का धुआं है, इलेक्ट्रिकल पावर प्लांट्स हैं, हीटिंग प्लांट्स हैं, ये सब चीजें आती है। ठीक है, एयर पॉल्यूशन में देखो एक क्वेश्चन यहाँ पर एग्जाम में ये आता है कि जब एयर पॉल्यूशन होता है, वायु में, हवा में जब प्रदूषक फैल जाते हैं तो सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाली गैसेस उसमें कौन सी जनरेट होती हैं? वो है सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, दूसरी है लेड, तीसरी है NO2, nitrogen dioxide, next है पीएम यानी कि पार्टिकुलेट मैटर, और SO2 यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। तो ये सारे एयर पॉल्यूशन है, स्मॉग है। ठीक है, वाटर पॉल्यूशन क्यों होता है? लैंडस्लाइड हो गया, जैसे कि वोल्केनिक इरप्शन हो गया, ये सब की वजह से वाटर पॉल्यूशन होता है। उसके बाद सॉइल पॉल्यूशन का सबसे बड़ा कारण एग्रीकल्चर है। मिट्टी खराब कैसे होती है एग्रीकल्चर की वजह से? आप लोग जैसे कुछ खा रहे हो, स्नैक्स खा रहे हो, प्लास्टिक वाटर बॉटल्स को यूज कर रहे हो, वो बॉटल को आप फेंक दोगे दस पंद्रह साल के बाद भी वहां पर देखोगे तो वो बॉटल आपको वैसी की वैसी ही मिलेगी। वो गलती ही नहीं है, लेकिन वो जमीन जिस जगह के आसपास होती है उस पूरी जमीन को बंजर जरूर कर देती है। तो एग्रीकल्चर में और क्या होता है, अब जैसे आप लोग देखो मिट्टी को उपजाऊ बनाने के लिए या फिर कई बार कुछ ऐसे कीटनाशक मार देते हो जमीन पर जिसकी वजह से आपकी मिट्टी में मिट्टी बिल्कुल भी उपजाऊ नहीं रहती, तो वो भी एक सॉइल पॉल्यूशन होता है। इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज अगर बहुत ज्यादा होती है तो वो भी सॉइल पॉल्यूशन करती है। मृदा का प्रदूषण, ठीक है, मृदा जमीन जो होती है, सॉइल जो होती है, उसको मृदा प्रदूषण कहते हैं। नॉइज पॉल्यूशन क्या होता है? नॉइज पॉल्यूशन जैसे कि बहुत ज्यादा शोर शराबा है, ध्वनि प्रदूषण जिसको कहा जाता है, ठीक है, आपके आसपास बहुत ज्यादा शोर शराबा हो रहा है, जैसे कि देखो अगर पूरे वर्ल्ड में हम बात करें ना, सबसे ज्यादा नॉइज वाली सिटी कौन सी है? सिटी चाइना में है। उसके बाद दूसरे नंबर पे इंडिया में न्यू दिल्ली आता है। तो देखो दिल्ली इसमें भी दूसरे नंबर पर है। सबसे ज्यादा ध्वनि प्रदूषण दिल्ली में होता है दूसरे नंबर पर पूरे वर्ल्ड के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद चौथे नंबर पर आता है फिर इंडिया, इंडिया में मुंबई चौथे नंबर पर है ध्वनि प्रदूषण के नाम पर। ओके, सो अब देखो ध्वनि प्रदूषण की जैसे हम बात कर रहे थे, उसके बाद इन इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स पर जाते हैं। सो हम लोग जब ध्वनि प्रदूषण की बात कर रहे थे, सो इसमें इसके नुकसान क्या-क्या होते हैं? कईयों को मनोवैज्ञानिक दिक्कतें हो जाती हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज हो जाते हैं, फिजिकल इश्यूज हो जाते हैं, ठीक है। बिहेवियरल डिसऑर्डर, स्लीप अच्छे से नहीं आती, अगर आपके घर के आसपास बहुत ज़्यादा शोर है तो आप अच्छे से नहीं सो पाओगे। दिमाग पर आपके इसका फर्क पड़ सकता है, आपका बिहेवियर चिड़चिड़ा हो सकता है, आपकी मेमोरी और कंसंट्रेशन में बहुत फर्क पड़ सकता है। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि नॉइज पॉल्यूशन की वजह से होती है। इतना आई होप स्टूडेंट्स आप सबको बिल्कुल बिल्कुल क्लियर होगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स और कन्वेंशंस पर जो कि अपने पर्यावरण को बचाने के लिए बनाए गए हैं। सो, इसमें आप इंपॉर्टेंट जो ugc net और set exam में पूछे जाते हैं उसके नाम मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले ये है एक तो पेरिस एग्रीमेंट, दूसरा है Montreal protocol, Kyoto protocol, then we have Rio summit और लास्ट है इंटरनेशनल सोलर अलायंस यानी कि आईएसए। ठीक है, सो ये देखो अब होते क्या हैं। सबसे पहले जैसे मैंने आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल अभी अभी बताया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या करता है, ये ओजोन लेयर के लिए बनाया गया है। ओजोन लेयर को बचाने के लिए ये बनाया गया है, जो वो पतली होती जा रही है जिसकी वजह से ह्यूमन हेल्थ पे नुकसान पहुंचता जा रहा है, उसको बचाने के लिए बनाया गया है। सो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका जो हमने अभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पढ़ा, उन गोल्स को अचीव करने के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल भी अपना साथ दे रहा है। ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसको डिजाइन किया गया है ओजोन लेयर को बचाने के लिए। 16 सितंबर 1987 में इसके इसको एग्री कर लिया गया था। मॉन्ट्रियल की बात कर रही हूँ, ठीक है। 16 सितंबर 1987 में इसके लिए एग्रीमेंट साइन हो चुका था, इसको फाइनल कर दिया गया था और 1 जनवरी 1989 से इसको लागू कर दिया गया था। डिफरेंट टाइम टेबल है इसमें हर एक चीज को डेवलप करने के लिए। और कुछ कंट्रीज देखो इसमें ना बहुत सारी कंट्रीज जुड़ी हुई हैं इस गोल को अचीव करने के लिए। सो, कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जो कि डेवलप हो चुकी हैं, पूरी तरह से बन चुकी हैं, एक अच्छी स्थिति में है, और दूसरी है डेवलपिंग कंट्रीज जो कि अभी बन रही हैं, प्रगति की ओर बढ़ रही हैं। सो, सभी के लिए अपने अपने टारगेट्स का यहाँ पर लेवल दिया गया है, एक एक फाइनल किया गया है कि कौन सी कंट्री कितने समय में कितना टारगेट पूरा करेगी।
मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर पाँच के अंदर इसके बारे में लिखा गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में कितनी कंट्रीज है, मैंने आपको बताया ना, ये सिर्फ इंडिया के लिए कन्वेंशंस और ये नहीं बनाए गए हैं, इसमें वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज हैं। सो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के लिए टोटल 197 कंट्रीज की भागीदारी है। 197 कंट्रीज के लोग मिलकर ये देखना चाहते हैं, अपनी ओजोन लेयर को बचाना चाहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ गोल्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि 2030 तक ये गोल्स अचीव करने हैं, लेकिन एक चीज होती है एच एफ सी, ये होता है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। सो जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है उसके यूज को, उसकी खपत को कम से कम 80% तक घटा देना है, ये टारगेट भी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर है। एंड ये टारगेट रखा गया है कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक हम जरूर पूरा कर कर रहेंगे। ओके, अब देखो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जैसे मैंने आपको बताया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से रिलेटेड है, उसको गोल्स को अचीव करने के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल है। तो सारे गोल्स को ये अचीव नहीं करेगा। गोल्स में यह आता है one two three five eight nine eleven thirteen and seventeen, ये गोल्स हैं जो कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से रिलेटेड है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ठीक है, इतनी चीजें आई होप स्टूडेंट्स बिल्कुल क्लियर हैं आप सभी के लिए। अब इसके बाद बढ़ते हैं पेरिस एग्रीमेंट पर। सो पेरिस एग्रीमेंट किस चीज से रिलेटेड है? ये है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो पर्यावरण में बदलाव हो रहे हैं जिससे कि नुकसान पहुंच रहा है बहुत ज्यादा, उन चीजों को कैसे कंट्रोल किया जाए, कैसे मैनेज किया जाए, ये सब चीजें हमें पेरिस एग्रीमेंट बताता है। पेरिस एग्रीमेंट को कॉप 21 भी बोला जाता है। कॉप के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, फिलहाल मैं बता देती हूँ कि कॉप की फुल फॉर्म होती है, क्या फुल फॉर्म होती है कॉप की? चलो ऐसे करते हैं, बाद में जो डिस्कस करेंगे ही। एक और होमवर्क क्वेश्चन दे दिया कि बताइए कॉप जो है, कॉप 21, इसकी फुल फॉर्म क्या है, सीओपी की फुल फॉर्म क्या है? पेरिस एग्रीमेंट क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, इतना आपको पता चल गया। और ये क्या करता है, पेरिस एग्रीमेंट क्या करता है? क्लाइमेट में जो बदलाव हो रहे हैं उनको कैसे हम कंट्रोल करें, कैसे अपने पर्यावरण को बचाने के लिए डिसीजन लें, ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं।
इसको 2015 में अडॉप्ट कर दिया गया था, अपना दिया गया था। क्लाइमेट चेंज में कुछ चीजें आती हैं जैसे कि climate change mitigation, Hindi medium वालों को भी बताती हूँ, क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन, अडेप्टेशन और फाइनेंस, ये तीनों चीजों के लिए पेरिस एग्रीमेंट रिस्पॉन्सिबल है। यानी कि जलवायु परिवर्तन में शमन, अनुकूलन और वित्त, इन तीन चीजों के लिए पेरिस एग्रीमेंट कॉप 21 रिस्पॉन्सिबल है। ओके, इसके बाद फिर नेक्स्ट आ जाता है क्योटो प्रोटोकॉल। सो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है। ये किस चीज से रिलेटेड है? Kyoto protocol is related to green house gases. ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन को कैसे घटाना है ये डिसाइड करने के लिए और इन चीजों को कंट्रोल करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल बनाया गया था। इट वॉज इंटरनेशनल ट्रीटी, सिर्फ ये इंडिया में काम नहीं हो रहा, इस पे इंटरनेशनल लेवल पर काम हो रहा है। That extended the 1992 United Nation Framework Convention on Climate Change. अब देखो ये एक नई चीज है, UNFCCC, ये आपने जरूर सुना होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ये टर्म देखी होगी। UNFCCC का मतलब होता है United Nations Framework Convention on Climate Change, यानी कि संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन का विस्तार। ये एक फ्रेमवर्क था जिसको 1992 तक यूज किया गया एंड इसको एक्सटेंड किया गया, इसको बढ़ाया गया और लंबे समय तक, एंड बाद में इसका नाम दे दिया गया Kyoto protocol. Okay, so green house gases को कम करने, उसकी यूज को, उसकी एमिशन को कम करने के लिए, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन को कम करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल बनाया गया था। और मानव निर्मित CO2 एमिशन जो है ये सब इसके अंदर आता है। क्योटो प्रोटोकॉल को कब कहाँ बनाया गया? देखो जापान, आपने सुना होगा जापान, जापान में एक जगह है क्योटो, वहां पर इसको जो है अपनाया गया था 11 दिसंबर 1997 को। 11 दिसंबर 1997 को इसको अपनाया गया था क्योटो जापान में, इसलिए इसका नाम रखा गया क्योटो प्रोटोकॉल। एंड इसको लागू किया गया 16 फरवरी 2005 से। और इसमें कितनी पार्टीज हैं? इसमें टोटल 192 पार्टीज हैं। ठीक है, 2020 तक की अगर डेटा की बात करें तो इसमें टोटल 192 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। ग्रीन हाउस गैसेस मैंने आपको बता दी हैं। सो क्योटो प्रोटोकॉल और ग्रीन हाउस गैसेस में से किसी भी गैस का नाम अगर वहां पर आपको नजर आता है एक साथ, तो आप क्या कर सकते हो, आप लोग डायरेक्टली करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई कर सकते हो। इसके बाद आता है फिर रियो समिट। रियो समिट क्या है?
रियो समिट को रियो अर्थ समिट 1992, एजेंडा 21 और रियो डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। Okay, United Nation Conference on Environment and Development ने इसको रियो डी जेनेरो के नाम से भी आ, कहा गया था। ठीक है, सो ये कब शुरू हुआ? तीन से लेकर के चौदह जून 1992 तक पहला रियो समिट हुआ था। ठीक है, It gave the concept of sustainable development to be combined economic growth with economical responsibilities. So Rio Summit किससे रिलेटेड है? रियो समिट एनवायरमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड है। सतत विकास जो है पृथ्वी का, एनवायरमेंट का, उससे रिलेटेड बात आती है। So go for Rio Summit. Earth Summit भी इसको बोला जाता है। The four categories covered in Agenda 21 proposed in Rio Summit are, तो इसको चार कैटेगरीज जो हैं उस समय इसके प्रस्ताव में रखी गई थी। ठीक है, सो ये चार कैटेगरीज में पहली कैटेगरी है सामाजिक और आर्थिक आयाम, यानी कि social, social and economic dimensions. Sorry, यहाँ पर ऐसा आएगा, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक आयाम। दूसरा है strengthening the role of major groups, प्रमुख समूहों की भूमिका को मजबूत करना, ये स्टेटमेंट भी रियो के अंदर आती है। तीसरा है मींस ऑफ इम्प्लीमेंटेशन, कार्यान्वयन के साधन। चौथा है resources for development, conservation and management, विकास, संरक्षण और प्रबंधन के लिए संसाधन। ये सब चीजें रियो समिट के अंदर काउंट की जाती हैं। अगला आ जाता है International Solar Alliance. International Solar Alliance ISA, ये क्या करता है? सोलर से रिलेटेड है। आपको पता होना चाहिए कि सोलर एनर्जी से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में जरूर आते हैं, ठीक है, एग्जाम में जरूर आते हैं। सो, अभी देखो एक क्वेश्चन आपको पता होगा शायद, अगर आप लोगों ने जो 26 जनवरी को परेड होती है ना, टीवी में आती है, अगर आप लोगों ने वो सुनी होगी तो आपको पता होगा कि इंडिया का वो कौन सा ऐसा स्टेट है जो कि पूरे तरीके से सोलर पावर को यूज करने वाला पहला स्टेट बना है। इंडिया का कौन सा स्टेट है पता है आप लोगों को? नहीं पता तो भी मुझे कमेंट करिए कि नहीं पता है, ताकि मैं उस पर भी एक वीडियो लेकर आऊं। एग्जाम में जरूर क्वेश्चन आएगा, बिल्कुल लेटेस्ट डेटा है वो, आपको पता होगा ना कि करंट अफेयर भी एग्जाम में आते हैं, ठीक है। So International Solar Alliance is an action-oriented, member-driven, collaborative platform for increased development of solar energy technology. इस अलायंस के अंदर क्या हुआ, इस गठबंधन के अंदर ये डिसाइड किया गया कि सूर्य की किरणें हमें मुफ्त में मिल रही हैं, जो कि एक बहुत पावरफुल चीज है, तो क्यों ना हम इसको यूज करके ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं कि हर चीज सोलर एनर्जी के साथ ही चलाई जा सकती है।
अब आपने जैसे देखा होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सोलर लाइट्स हर घर में बांटी हैं, ठीक है, कुछ फ्री हैं, कुछ पैसे देकर हैं, बट बहुत कम उसके लिए पे करना होता है। तो उसके पीछे का कारण क्या है? उसके पीछे का यही कारण है कि वो बताना चाहते हैं कि सोलर एनर्जी एक पावरफुल एनर्जी है, इलेक्ट्रिसिटी आप इस तरीके से बचाइए सोलर प्रोडक्ट्स को यूज करके। सोलर वॉच आ चुकी हैं, आपके घर की छत पर सोलर पैनल लग सकते हैं जहां से आपको गीजर और ये सब चीजें यूज नहीं करनी पड़ेंगी। सोलर से ही, सोलर एनर्जी से ही आप क्या करोगे, गर्म पानी आपके नलकों में से आएगा। आपके घर की जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी है वो सारी सोलर, सोलर पैनल के थ्रू आप यूज कर सकते हो। तो ये कॉस्ट इफेक्टिव है, इससे आप लोगों का भी फायदा है क्योंकि आप सबके भी पैसे बच रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं आएगा। और दूसरी चीज है, हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जो करते हैं उसे कितना नुकसान हमारे पर्यावरण को भी होता है, तो उससे भी उसको बचा सकते हैं, हम पर्यावरण को भी बचाएंगे, अपनी पॉकेट फ्रेंडली चीज भी ये हो जाएगी, ठीक है। सो, इसमें इंडिया और फ्रांस जो है सबसे पहले इन्होंने इनिशिएटिव ये उठाया था। और इसका विजन है, विजन का क्या मतलब होता है? विजन का मतलब होता है इसकी जो दृष्टि हम बोल सकते हैं, ठीक है। Let us together make the sun brighter, let us together make the sun brighter, ठीक है। सो ये इसका टैग लाइन है, आपको याद रखना है। अगर एग्जाम में आता है कि let us make the sun together make the sun brighter किसका टैग लाइन है, तो आपको पता होना चाहिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का ये टैग लाइन है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने ये एक मिशन रखा है, एक मिशन बनाया है कि कोई भी घर, कोई भी विलेज दूर नहीं है, हर जगह पर हम ये लाइट हर घर में पहुंचा सकते हैं। ये गवर्नमेंट का एक मिशन है इसको लेकर, ठीक है। और इसमें टोटल कितनी कंट्रीज हैं, 106 कंट्रीज हैं जिन्होंने आईएसए के फ्रेमवर्क एग्रीमेंट को साइन किया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ना ये चीज और आती है, अब आपको पता होगा कि कोई, बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पर धूप नहीं आती, सूर्य का मतलब वो उनका पॉइंट ही ऐसा है, वो देश है ही ऐसी लोकेशन पर, ऐसी जगह पर जहां पर धूप नहीं आती, तो वहां पर ये सोलर एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट नहीं हो सकता। लेकिन जैसे इंडिया है, यहाँ पर हमें पता है कि कितनी अच्छी धूप हम लोगों को मिलती है, ठीक है। सो ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इंडियंस के लिए। इसके अलावा आईएसए के अंदर कुछ और इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट्स इन्होंने बनाए थे, जिसमें कि पहला प्रोजेक्ट का नाम है ओसोवॉग।
ओसो वॉक का मतलब है one sun one sun one world one grid. ये एस यू एन वाला सन है, ठीक है। One sun one world one grid. एक ही हमारे पास सूर्य है, एक ही हमारे पास विश्व है और एक ही तरीके से हम इसका बेनिफिट उठाएँगे। वन ग्रिड में एक ही चीज बनाकर इसको रखेंगे। दूसरा है इसका, इसको बोलते हैं I star C. I star C मतलब international solar alliance, solar technology and application resource centre, ठीक है, सौर प्रौद्योगिकी और अनुप्रयोग संसाधन केंद्र। तीसरा इनिशिएटिव जो है वो है I T E C, I tech. ये क्या है? Indian technical and economic cooperation scheme, भारतीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग योजना। तो ये तीन योजनाएँ हैं जो कि आईएसए के अंदर आती हैं। इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि जैसे मैंने आपको बताया ना, गवर्नमेंट ने सोलर एनर्जी से रिलेटेड बहुत सारे मिशन तैयार किए हैं। सो उसमें कुछ मिशन ऐसे हैं जिसमें पहला है N S M, national solar mission, राष्ट्रीय सौर मिशन जिसका नाम है। दूसरा है I N D C target, okay. आ, इसका ऐसा था कि सोलर पावर प्लांट्स लगाने हैं 2022 तक, तो ये टारगेट काफी हद तक अभी अचीव हो चुका है। तीसरा है solar park scheme, solar park scheme, okay. देखो स्टूडेंट्स, ये अभी सिर्फ मैं नाम बता रही हूँ क्योंकि इस वीडियो में हमें कंप्लीट इस यूनिट को कवर करना है। अगर आप चाहते हो कि सोलर एनर्जी और इससे रिलेटेड जितनी भी स्कीम्स हैं जो अपकमिंग एग्जाम में आ सकती हैं, वो उस पर सेपरेट वीडियो अगर आपको चाहिए तो भी मुझे बता दीजिए, ठीक है। उसके बाद आती है canal bank and canal top scheme. Next है इसमें building scheme, sorry bundling scheme, okay. Bundling scheme के बाद आता है grid connected solar rooftop scheme, इसको नोट कर लीजिए, grid connected solar rooftop scheme, ठीक है। सो ये छह स्कीम मैंने आपको बताई जो कि सोलर एनर्जी से रिलेटेड है। इसमें यही इनका टारगेट है कि ज्यादा से ज्यादा सोलर एनर्जी को यूज कैसे करें, कैसे इसका बेनिफिट हम सबको होना चाहिए। इसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग हम डिस्कस कर चुके हैं। बात आती है कॉप की, होमवर्क दिया था। कॉप का मतलब है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। पार्टीज में का यहाँ पर मतलब है बहुत सारी कंट्रीज ने मिलकर अपने एनवायरनमेंट, अपने पर्यावरण को बचाने के लिए कुछ मीटिंग्स रखी हैं जो कि हर साल होती है। एंड हर एक मीटिंग का कुछ टारगेट होता है। हर साल एक नई कंट्री उस मीटिंग को होस्ट करती है, कॉप को होस्ट करती है, ठीक है।
To review the national communication and emission inventory submitted by parties, the expansion of greenhouse gases emission, financing energy transition in poorest countries, reduction of methane emission, organization of carbon market, ये सारी चीजें इसमें कंट्रोल की जाएंगी, ठीक है। अब देखो डायरेक्टली बढ़ते हैं आगे। देखो कॉप 28 होना है अभी, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। देखो ये कॉप 26 2021 में हुआ था, ग्लासगो नाम की जगह में हुआ था। कॉप 27 नवंबर 2022 में हुआ था, इजिप्ट में हुआ था। उसके बाद कॉप 28 होने वाला है दुबई में। ये आपको पता होने चाहिए। जैसे मैंने आपको कॉप 21 बताया था ना, पेरिस एग्रीमेंट, कॉप 21 बोलते हैं, पेरिस एग्रीमेंट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये पेरिस में हुआ था, 2015 में हुआ था। पेरिस क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस के नाम से भी इसको जाना जाता है और 2015 नवंबर 2015 में ये हुआ था, ठीक है। इस तरीके से दो चीजें होती हैं। Okay, so I hope students आज सारी चीजें आपको क्लियर हैं। कोई भी डाउट रहता है, कोई भी क्वेरीज रहती हैं, कोई पर्टिकुलर सेक्शन आपको सेशन आपको चाहिए तो भी मुझसे पूछ लीजिएगा। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.